Hello students, now we continue our chapter that is air around us. Today we will discuss about cycles of oxygen, oxygen carbon dioxide gases in the air. ठीक है, एयर में कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन का कैसे बैलेंस बना रहता है ये हम जो है यहाँ पर डिस्कस करेंगे। जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है वो ऑक्सीजन के बिना सर्वाइव नहीं कर सकते, दैट्स आर क्लियर। एंड मैंने स्टार्टिंग में ही ये बात आपको क्लियर की थी। जब क्या है, ऑक्सीजन जो है वो कॉन्टिन्यूसली कंज्यूम होती है ऑल लिविंग ऑर्गेनिजम्स के द्वारा। जितने भी लिविंग बींग्स है वो कंटिन्यू ऑक्सीजन को कंज्यूम करते हैं। Even then its amount in the air remains constant. उसके बाद भी जो एयर, जो ऑक्सीजन की अमाउंट है हमारी एयर में वो कांस्टेंट रहती है। एक नॉर्मल सी बात है कि हमारे माइंड में ये बात आएगी ही आएगी कि जिस चीज़ को हम कंटिन्यू ले जा रहे हैं, लिए जा रहे हैं, वो चीज़ हमारे एनवायरनमेंट में कम क्यों नहीं हो रही है। दैट्स आर नॉर्मल पॉइंट कि किसी भी चीज़ को अगर हम यूज़ करेंगे तो वो कम तो होगी ना। बट हम ये देखते हैं कि हमारे एनवायरनमेंट में, हमारे एटमॉस्फेयर में ऑक्सीजन को हम कंटिन्यू लेते हैं। जितने भी लिविंग बींग्स हैं सभी ऑक्सीजन को कॉन्स्टेंटली क्या है कंज्यूम करते ही रहते करते ही रहते हैं। बट वो फिर भी जो कॉन्स्टेंट का मतलब ये है कि जितनी है उतनी ही रहती है, उसमें कोई बदलाव नहीं आता, फिर भी वो एटमॉस्फेयर में उतनी की उतनी ही रहती है। इसके पीछे रीज़न क्या है? ये इसके पीछे रीज़न है ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड साइकिल। इस साइकिल को हम डिस्कस करेंगे जिसके थ्रू हमारे सारे डाउट्स क्लियर हो जाएँगे। ह्यूमन बींग्स और एनिमल्स जो है वो ऑक्सीजन लेते हैं कहाँ से? एटमॉस्फेयर से। और क्या रिलीज करते हैं? कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज करते हैं ब्रीथिंग के दौरान। ब्रीथिंग चैप्टर को आप डिटेल में पढ़ोगे सेवेंथ क्लास में, बट जो ब्रीथिंग प्रोसेस है हमारा लंग्स के थ्रू होता है, इतना तो सबको ही पता है। तो इस प्रोसेस के दौरान जैसे हम सांस लेते हैं, यही हमारा ब्रीदिंग है, डिटेल में आप सेवेंथ में पढ़ोगे। तो ब्रीदिंग के दौरान हम क्या करते हैं, ऑक्सीजन को इनटेक करते हैं और आउट क्या हम जो है छोड़ते कौन सी है हम, कार्बन डाइऑक्साइड। तो अब आप ये भी देख लो एक कि किसको कोई भी चीज़ है उसको अगर आपको बर्न करना है, बर्निंग के दौरान भी ऑक्सीजन ही यूज्ड अप होती है और कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होती है, ठीक है। तो ऑक्सीजन की प्रेजेंस, ऑक्सीजन की प्रेजेंस जो है वो हमारी सर्वाइवल के लिए नेसेसरी है। मतलब अगर जिंदा रहना है तो जिंदा रहने के लिए ऑक्सीजन बहुत ज़रूरी है। As it breaks food into the simpler substances in our body. हमारी बॉडी में हमारे फूड को सिंपल फॉर्म में ब्रेक डाउन करने में भी हमारे ऑक्सीजन हेल्प करती है and provide us with energy. और क्या है, हमें एनर्जी प्रोवाइड करती है। जबकि प्लांट्स क्या करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड क्या करते हैं, लेते हैं, ठीक है, जो हमारे एयर में प्रेजेंट होती है, जिससे ये क्या करते हैं, फूड प्रिपेयर करते हैं फोटोसिंथेसिस प्रोसेस के दौरान, और ये क्या करते हैं, ऑक्सीजन को रिलीज करते हैं एटमॉस्फेयर में। देखो बैलेंस समझ में आया। जो लिविंग बींग्स यानी जो ह्यूमन बींग्स है वो क्या करते हैं, ऑक्सीजन का इंटेक करते हैं मतलब ऑक्सीजन लेते हैं ब्रीदिंग के दौरान और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं। जबकि जो प्लांट्स है वो कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं और ऑक्सीजन छोड़ते हैं। It means ये छोड़ रहे हैं, वो ले रहे हैं, वो छोड़ रहे हैं, वो ले रहे हैं। तो it means ये बैलेंस जो है वो बन गया ना हमारे एटमॉस्फेयर में। यही रीज़न है कि क्या है, ये जो है हमारी इसकी जो अमाउंट है जो वो कांस्टेंट क्यों रहती है ऑक्सीजन की। ठीक है? दस इसलिए क्या होता है कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन का बैलेंस जो है वो मेंटेन रहता है नेचर में, जबकि प्लांट्स और एनिमल्स जो होते हैं वो एक दूसरे पर इंटरडिपेंडेंट है। इसीलिए जो ग्रीन प्लांट्स है वो क्या करते हैं necessary for maintaining the ecological balance and for our survival ठीक है, हमारे सर्वाइवल और इकोलॉजिकल बैलेंस के लिए हमारे लिए ग्रीन प्लांट्स जो है वो नेसेसरी है। ये देखते हैं हम ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड साइकिल जो है ये हमें दिखा रखी है, देखो। ये सनलाइट है, ठीक है? यहाँ से क्या है? फोटोसिंथेसिस प्रोसेस हो रही है इन प्लांट्स में। इनसे इन, ये CO2 cycle है, ठीक है? इनसे, इन प्लांट्स में रेस्पिरेशन हो रहा है। प्लांट्स में रेस्पिरेशन होने का मतलब क्या है कि ये क्या है? ऑक्सीजन को छोड़ रहे हैं एनवायरनमेंट में, एटमॉस्फेयर में, ठीक है? ये इधर एनिमल्स है, एनिमल्स में रेस्पिरेशन होता है तो एनिमल्स में रेस्पिरेशन में क्या होता है, ये भी ह्यूमन बींग्स की तरह रेस्पायर करते हैं। ये क्या करते हैं, ऑक्सीजन को लेते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ते हैं, और ये क्या करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं और ऑक्सीजन छोड़ते हैं। It means atmosphere में तो जितनी ऑक्सीजन ली जा रही है उतनी रिलीज भी हो रही है और उतनी यूज भी हो रही है। इसी तरह जितनी कार्बन डाइऑक्साइड यूज हो रही है उतनी ही दोबारा से हमारे एनवायरनमेंट में आ रही है। यही रीजन है कि ये जो साइकिल है ये कॉन्स्टेंट चलती रहती है और इसकी अमाउंट हमेशा कांस्टेंट रहती है। I hope समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट हम करते हैं एयर सोर्स ऑफ एनर्जी। ठीक है, पुराने टाइम में क्या होता था, जो इजिप्शियन से इन्होंने क्या क्या था, added sails to oar powered boats to take advantages of wind energy. Wind energy, जैसे विंड एनर्जी प्रोड्यूस करने के लिए, इसका बेनिफिट लेने के लिए उन्होंने क्या किया था, और पावर बोट्स जो है इन्होंने क्या किए थे, ऐड किए थे, स्टार्ट किए थे। Persian also used wind mills, जो पर्सियन पर्शियंस थे उन्होंने विंड मिल्स ऐड किए थे to the turn wheels, wheel को टर्न करने के लिए, grind corn and pump water. 1890 में एक डेनिश थे, उन्होंने क्या इन्वेंट किया था, एक use usefulness of wind machine. एक विंड मशीन को क्या है इन्होंने डिस्क्राइब किया, क्या डिस्कवर किया था। When he develop the wind mill, जब उन्होंने विंड मिल को डेवलप किया, they could generate electricity, उन्होंने इलेक्ट्रिसिटी जनरेट की थी विंड एनर्जी से, विंड से। तो क्या है, विंड एनर्जी जो है वो farms can now be seen in almost all tropical countries, जिसको आज हम कहाँ देखते हैं, सभी ट्रॉपिकल कंट्रीज में देखते हैं। ये क्या है, हमारी विंड मिल्स है, ये फैंस है, ये क्या करेंगे, ये हवा से रोटेट करेंगे। ये जब रोटेट करेंगे तो इन्होंने कनेक्ट किया हुआ था इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने के लिए। तो क्या है, इससे इन्होंने विंड एनर्जी से इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस की थी। कल हम डिस्कस करेंगे air is life line of all living things.